हे डियर स्टूडेंट, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के क्लासेस में हम लोग जानने वाले हैं F I U G P semester one M N history के मोस्ट इंपॉर्टेंट Modal Paper के बारे में, जो आपका सेट वन और सेट टू दोनों के लिए होने वाला है। कहने का अर्थ ये है कि semester 1 में माइनर पेपर हिस्ट्री का जो एग्जामिनेशन होने वाला है उसके लिए मैंने आपको लोगों के लिए, आपके एग्जामिनेशन के लिए मॉडल पेपर तैयार किया है, ठीक है, जो आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से क्या रहेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चाहे ये आपका सेट वन हो या सेट टू हो, मीन्स आपका एग्जामिनेशन जो है माइनर पेपर का वो दो, दो सेट में होगा, है ना, दो सेटिंग में होगा। तो दोनों सेट वालों के लिए ये जो पेपर है, मॉडल पेपर है, वो क्या होने वाला है, इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसके थ्रू से आपको पता चलने वाला है कि किस प्रकार से एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे, किस प्रकार के सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, कितने सब्जेक्टिव आएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसको देखने का प्रयास करते हैं कि आखिर किस प्रकार के क्वेश्चन जो है ना आपके मॉडल पेपर में दिए गए हैं, किस प्रकार के क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन में आएंगे, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये हो गया आपका पेपर माइनर हिस्ट्री का, ठीक है, मीन्स मॉडल पेपर हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है कि तीन घंटे का आपका समय रहेगा, ठीक है, और सेवेंटी फाइव मार्क्स का आपका क्वेश्चन होने वाला है। अब देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो पेपर रहेगा आपका वो दो भागों में बटा हुआ रहेगा, ग्रुप ए और ग्रुप बी। जैसा आपका मेजर पेपर में था बिल्कुल सेम आपको माइनर पेपर, माइनर पेपर में भी मिलने वाला है, ठीक है। और ग्रुप ए का जो पहला क्वेश्चन रहेगा उसमें से पांच एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे रहेंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन लिखा हुआ है कि किस वेद में सबसे प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में जानकारी दिया गया, मीन्स ऐसा कौन सा वैदिक युग है जिसमें से सबसे प्राचीन वैदिक युग संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है, तो ऋग्वेद में। किसमें? ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू की अगर बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ आपका जैन धर्म के संस्थापक कौन थे। अगर जैन धर्म के संस्थापक की बात करें तो जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? ऋषभदेव थे। कौन? ऋषभदेव जैन धर्म के संस्थापक थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया है हड़प्पा सभ्यता किस नाम से प्रसिद्ध है। हड़प्पा सभ्यता को और किस नाम से जानते हैं, तो सिंधु सभ्यता के नाम से भी इसको जानते हैं। किसको? हड़प्पा सभ्यता को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ फोर में कि वेद कितने प्रकार के होते हैं। वेद जो है वो कितना प्रकार का होता है, ठीक है। तो वेद जो है ना आपका चार प्रकार का होता है। कितना? चार प्रकार का होता है, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने किया था। अगर मौर्य साम्राज्य की बात करें तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने किया था, ठीक है। तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है ना मौर्य साम्राज्य की स्थापना किया था, ठीक है। तो यहाँ तक आपका कंप्लीट हो गया, पांच एमसीक्यू हम लोग देख लिए, है ना। अब बातें यहाँ पे आती है कि ग्रुप ए जो रहेगा, ग्रुप ए का बी में जो आपको क्वेश्चन रहेगा ना वो आपको दो क्वेश्चन पे टिप्पणी लिखना रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन पूछे रहेंगे कि ग्रुप ए का मतलब पहला का बी में, ठीक है, किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना आपको, ठीक है, किन्हीं दो पर निबंध लिखना है, ठीक है।
तो आप इसमें से हड़प्पा सभ्यता के नगर योजना के बारे में लिख सकते हो, जैन धर्म के बारे में लिख सकते हो, मौर्य साम्राज्य के बारे में लिख सकते हो, उत्तरवादी कालीन धार्मिक स्थिति के बारे में लिख सकते हो। ये चारों को चारों क्वेश्चन मैंने करवा दिया है। अगर आप लोग ये क्वेश्चंस नहीं देखे होंगे, मीन्स minor history semester 1 के क्वेश्चंस अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो सारे के सारे क्वेश्चंस का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया गया है और सारे के सारे vvi questions का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ से आप लोग जल्द से जल्द डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके vvi questions को देख लें। उसके साथ साथ अगर आपको WhatsApp Group और Teligram group में जुड़ना होगा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ तक हम लोगों ने ग्रुप ए को क्लियर कर लिया। अब हम लोग ग्रुप बी में देखते हैं कि ग्रुप बी में जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किस प्रकार के सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और कितने सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ से आता है आपका खंड खा। खंड खा कहने का मतलब है ग्रुप बी, ठीक है। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिए हुए रहेंगे कि निम्नलिखित में से किन्हीं चार प्रश्नों का उत्तर दें। मीन्स चार प्रश्न यहाँ पे आपको बनाने रहेंगे, जिसमें से आपको दस प्रश्न दिए रहेंगे। मीन्स आठ नौ क्वेश्चन आपको दिया रहेगा, इसमें से आपको चार क्वेश्चन बनाने रहेंगे, ठीक है। तो दस क्वेश्चन में से आप चार क्वेश्चन नहीं जानोगे, हाँ तो जानोगे, सीरियसली आप क्वेश्चन जानोगे ही जानोगे, ठीक है। क्योंकि देखिए पहला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत के साहित्यिक स्रोतों का वर्णन करें। प्राचीन भारत के साहित्यिक स्रोत के बारे में मैंने बता दिया था, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। मैं इस प्लेलिस्ट का लिंक डाल दूंगा, आप लोग वहां से सारे वीडियोस को देख सकते हो, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में है कि ऋग्वैदिक कालीन भारत की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक अवस्थाओं का वर्णन करें। कि ऋग्वैदिक काल में भारत की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक स्थिति कैसा था, उसका अवस्था कैसा था, उसके बारे में बताना है, ठीक है। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में आपका गौतम बुद्ध के जीवन एवं उपदेशों का वर्णन करें कि आखिर गौतम बुद्ध के जीवन कैसा था और उनका क्या-क्या उपदेश था, उसके बारे में वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव में है कि चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन एवं उपलब्धियों पर प्रकाश डालें कि चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन कैसा था, उनका उपलब्धि कैसा था, उनका उपलब्धि क्या-क्या था, उसके बारे में वर्णन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स में है कि अशोक के जीवन एवं उपलब्धियों पर वर्णन करें। मीन्स अशोक का जीवन के बारे में जानना है और उपलब्धियों के बारे में जानना है, ठीक है। ये क्वेश्चन पढ़ लेने हैं। फिर सेवन में आपको पढ़ना है सिंधु घाटी सभ्यता की नगर नियोजन योजना पर प्रकाश डालें, ठीक है। ये सेवन क्वेश्चन है, है ना। ये जो जितने क्वेश्चन यहाँ पे आपको बताए गए हैं दोस्तों, ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है ना आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से भी क्या है, इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है, वो सारे के सारे क्वेश्चन का तैयारी आपको करवा दिया गया है, ठीक है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कहाँ पे? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का लिंक, वहाँ से आप लोग पूरे वीडियोस को देख सकते हो, ठीक है। सारे वीडियोस को देख सकते हो कि कौन सा कौन सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कौन सा कौन सा क्वेश्चन हमारे एग्जामिनेशन में आएगा, सारे वीडियोस को आप आराम से देख सकते हो, ठीक है। और बड़े इजी शब्दों में आपको सारे क्वेश्चन डील करने का प्रयास किया गया है। तो अगर आपको कोई दिक्कत होगी, कोई क्वेश्चन होगी आपके माइंड में, तो मुझे पूछ सकते हो। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।